नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे मुफ्त में मिलने वाले अनाजों के बारे में। Corona virus के कारण एक बार फिर से पूरे देश में अर्थव्यवस्था पर मार पड़ी है। अब एक बार फिर से देश में तालेबंदी जैसे हालात उत्पन्न होने लगे हैं। ऐसे में सबसे ज्यादा मार रोज कमाने वाले लोगों पर पड़ती है। ऐसे में अब पूरे देश में गरीबों को अतिरिक्त मुफ्त अनाज दिया जाएगा। इसकी सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। इसको लेकर खाद्य सचिव विनय कुमार ने बताया कि बिहार के लोगों को May-June के राशन के साथ ही मुफ्त अनाज दिया जाएगा। लाभार्थी पीडीएस दुकान के पॉस मशीन से अनाज उठा सकते हैं। इसकी शुरुआत 6 मई से होगी। इसके लिए सभी डीलरों को सूचित कर दिया गया है। साथ ही सरकार ने सभी लाभार्थियों को अनाज मिले इसकी भी व्यवस्था कर दी है। खाद्य सचिव विनय कुमार ने यह भी बताया कि मई माह में जारी होते ही कोविड के मद्देनजर मिलने जा रही फ्री राशन भी आसानी से लोग उठा पाएंगे। खाद्य सचिव ने बताया कि नए ration card बनाए जाने की प्रक्रिया भी पूरी तरह से चालू है। आने वाले आवेदकों के सत्यापन करके ration card लगातार बनाया जा रहा है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने मई और जून 2021 के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत मुफ्त अनाज प्रदान करने के लिए मंजूरी दे दी है। इसके तहत मई और जून महीने में गरीबों को 5 किलो मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाएगा। यह मुफ्त 5 किलो अनाज ration card पर नियमित रूप से मिलने वाले अनाज के कोटे के अतिरिक्त होगा। सरकार के इस फैसले पर लगभग 80 करोड़ लोगों को फायदा होने की उम्मीद है। ऐसे में अब एक बार फिर से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का ऐलान किया है। इस योजना के तहत केंद्र सरकार ration card धारकों को मई और जून महीने में प्रति व्यक्ति 5 किलो अतिरिक्त अनाज, जिसमें कि गेहूं और चावल, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का फायदा ration card धारक 80 करोड़ से ज्यादा लोगों को होगा। इस स्कीम में जो अतिरिक्त मुफ्त 5 किलो अनाज घोषित हुआ है वह ration card पर हर माह मिलने वाले राशन के अलावा होगा। पिछले साल कोविड नाइन्टीन की पहली लहर के दौरान मार्च में जब पूरे देश में lockdown लगाया गया था, तब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का पहली बार ऐलान हुआ था। यह योजना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज का ही हिस्सा था। किन्हें मिलेगा इसका फायदा? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत मुफ्त अनाज का फायदा उन लोगों के लिए नहीं है जिनका ration card नहीं बना है। यह योजना ration card धारकों तक ही सीमित है, जिनकी संख्या देश में 80 करोड़ से ज्यादा है। महामारी के घोर संकट के बीच में गरीबों की थाली सूनी न रहे, इसके लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को लाया गया था। इस वक्त देश में Corona virus की दूसरी लहर ने हाहाकार मचा रखा है। सरकार का कहना है कि मई और जून के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना पर छब्बीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च होंगे। पिछले साल जब सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को दिवाली और छठ तक विस्तारित किया था, तो इस विस्तार पर नब्बे हजार करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च होने की बात कही गई थी। साथ ही यह भी कहा गया था कि इस स्कीम पर कुल खर्च करीब एक करोड़ पचास लाख करोड़ रुपए हो जाएगा। बिहार सरकार की तरफ से 6 मई से जो है गरीबों के बीच में अनाज का वितरण किया जाएगा। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।